तो और गेमर लोगों क्या हालचाल है? जी हाँ मुझे पता है video 3 दिन late है, तो उसके पास रीज़न है यार, उसके पीछे एक मेरे रसोड़े में कौन था ये शोध लगाने गया था। सॉरी जस्ट किडिंग। वीडियो इसलिए late है क्योंकि मैं एक सेकंड चैनल पर काम कर रहा था, इसकी वजह से वीडियो थोड़ा late आ रहा है, इसलिए I am really sorry. And, uh, हम आज कंटिन्यू कर रहे हैं tips and tricks वाला वीडियो। सो, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में सारे तरह के मॉब्स एक्सप्लेन कर दिए थे, उसके पिछले वीडियो में आपको मैंने वर्ल्ड कैसे ज्वाइन करते हैं, वर्ल्ड कैसे क्रिएट करते हैं, सीड्स क्या होती है वो एक्सप्लेन किया था। आज हम देखेंगे फर्स्ट नाइट सर्वाइवल किस तरह किया जाता है। तो सबसे पहले मैं जाऊंगा क्रिएट न्यू वर्ल्ड पर और यहाँ पर मैं वर्ल्ड का नाम दे दूंगा, जैसे मैंने पिछले के पिछले वीडियो में दिया था tips and tricks, और भाई हो जा tips and tricks. All right, अब मैं बस सिंपली यहाँ पर ये कर दूंगा और मैं इसको सर्वाइवल पर रखूँगा और मैं क्रिएटिव में भी जाऊँगा गेम में, क्योंकि मैं आपको tips and tricks दे रहा हूँ, तो आ, कुछ दिक्कत अगर आ गई गलती से अंदर तो मैं फटाक से क्रिएटिव में जाकर उसे ठीक करके फिर से सर्वाइवल में आऊँगा, ठीक है। तो आप टेंशन मत लो। ऑल राइट, तो मैं simulation distance 6 chunks, friendly fire, T N T blood, या कुछ भी नहीं करना है, सिंपली करना है यहाँ पर क्रिएट। ओके, सो मैंने minecraft का बेटा वर्जन भी ज्वाइन कर लिया है। अब आपको पता है मैंने प्ले स्टोर से ऑलरेडी परचेस किया है minecraft, तो मुझे बेटा वर्जन का एक्सेस भी मिल गया है। तो जैसे भी बे-, जैसे ही बेटा वर्जन में किसी तरह का अपडेट आएगा मैं आपको फटाक से बत-, बताते चलूँगा और हम उसे अब, आ, खेल कर भी देखेंगे। Okay, so let's back to the topic. मैं थोड़ा ब्राइटनेस बढ़ाऊँ यार, ये ब्राइटनेस इतना कम क्यों हो गया है? कहा गया वीडियो, वीडियो में जाकर यहाँ ब्राइटनेस का करो इंक्रीज। ओके ऑल राइट, अभी थोड़ा ठीक दिख रहा है। सो ये है हमारा वर्ल्ड। तो अगर आप किसी ऐसे जगह पर स्पॉन हुए हो जहाँ पर आजू बाजू में पानी च पानी है और आप एक ऐसे सुनसान आइलैंड पर बस ऐसे घास तोड़ते कर रह गए, तो फिर आपको कोई भी मार के चला जाएगा। तो I think वो शिप से, ओ my God भाई किस्मत होनी चाहिए पहले शिप्स मिलने को। आ मम्मी रे, देखो आ, सबसे पहली प्रायोरिटी आपकी होनी चाहिए कि शिप्स को मारो और बेड बनाओ। वाओ शिप्स रुक जा, अबे अरे रोक रोक, अरे यार ये शिप किधर तोड़ घुसा रही है तू, इधर आ। ओके चलो, एक शिप मर गई, दूसरी शिप मर गई। अब मैं आपको बताऊंगा मैं शिप क्यों मार रहा हूँ। अरे यार, अरे मर जा, मर जा। हाँ चलो, तो मैंने शिप्स इसलिए मारे ताकि मैं बेड बना सकूँ। आपको 3 ऊल चाहिए बेड बनाने के लिए, और गौ माता I am really sorry, मुझे तुम्हें भी मारना पड़ेगा। मर जाओ ना, मर जाओ ना, ठीक है। गौ माता को इसलिए मारा ताकि मेरे पास खाने का जुगाड़ हो सके। अभी मैं आपको एक चीज़ बता रहा था कि आपको कुछ प्रायोरिटी सेट करनी है पहले दिन में। नंबर 1 प्रायोरिटी, आपको एक तो बेड बनाना है या फिर आपको विलेज ढूंढना है। तो अगर आप मेरी प्रेफरेंस लेना चाहते हो तो भाई मैं तो बेड बनाना सही समझूंगा, क्योंकि बेड अगर आप बनाओगे तो फिर आप रात को स्किप कर सकते हो। विलेज में जाओगे तो आपको बेड मिल जाएगा, लेकिन विलेज कहाँ है ये हमें पता नहीं है, तो इसकी वजह से मैं बेड बनाना ज़्यादा प्रेफर करूँगा आपको। और अगर ये दोनों काम आपसे नहीं हो रहे तो आप एक और चीज़ कर सकते हो। वाह, ये है डॉग। देखो यार minecraft में कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जिनको बिल्कुल छेड़ना नहीं चाहिए, जैसे गॉड, ये गॉड बोल रहा हूँ, ये डॉग। नंबर टू वो पांडा। भाई इनको छेड़ोगे ना तो ये गुद्दी तोड़ के आपको साइड में कर देंगे, तो इनको प्लीज़ छेड़ना मत, पहले बता रहा हूँ। और मैं और थोड़ा ऊँट कलेक्ट कर लूँ, दस ऊँट तो मेरे पास चाहिए कम से कम, सिर्फ दस, ज़्यादा नहीं, ठीक है। पहले दिन आपको ज़्यादा मेहनत करनी नहीं है, पहले सन की तरफ देख लेना है, सन किस डायरेक्शन में, मतलब कब रात होने वाली है, और उस हिसाब से आपको काम करना है। अब देखो सन मेरे सर के ऊपर, तो अभी बहुत टाइम है, तो मैं अभी दस ऊँट जमा करता हूँ, ठीक है। उसके बाद मुझे एक और शिप चाहिए, अभी मेरे पास दो ही शिप है, मतलब दो ही ऊल है, तो मुझे एक और ऊल चाहिए, उसके लिए मुझे शिप को मारना पड़ेगा। तो अभी मैं चलता हूँ शिप ढूँढने, और अगर आपको शिप ढूंढते ढूंढते अगर विलेज मिल गए तो बढ़िया, ये लो शिप का नाम लिया और शिप भी मिल गई। अगर आपको शिप ढूंढते ढूंढते अगर विलेज मिल गया तो बढ़िया है, आप वहाँ पर नाइट स्किप कर सकते हो। कहाँ भग रही है ऊल तो देखे जा। ऑल राइट, तो यहाँ मेरे पास खाने का सोर्स भी है, और अभी मेरे पास तीन शिप्स, मतलब तीन शिप को मारकर ऊल भी आ चुका है। तो अब सबसे पहले आपको एक काम करना है, आप जो भी ऊँट कट करोगे उसको प्लैंक्स में कन्वर्ट करना है, ठीक है। और चार रहने देना, ये जो चार है इसको मैं मेरे स्टैक में रहने देता हूँ, मतलब मेरे इन्वेंट्री में। और मेरे पास अभी भी चौबीस प्लैंक्स। अब मैं इन चौबीस प्लैंक्स से सबसे पहले बनाऊंगा क्राफ्टिंग टेबल। तो सिंपली आपको इस बेड वाले ऑप्शन पर जाना है और ये रहा क्राफ्टिंग टेबल, और उसकी बाजू में लकड़ियाँ दिख रही, लकड़ियाँ बारह ले लेनी है, चार आठ बारह सोलह ले लो, बीस ले लो, ठीक है, बीस, ओके। अब आपके पास है दस प्लैंक्स, ठीक है। दस प्लैंक्स का काम क्या है मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले क्राफ्टिंग टेबल नीचे रखो, उसके बाद बनाओ एक बेड। ये रहा बेड का ऑप्शन मुझे आया था अभी, ये रहा बेड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बेड बना लो, ठीक है। चलो बेड बनाना हो गया। अब फिर से क्राफ्टिंग टेबल ओपन करो और हथियार में जाकर एक वुडन की एक्स और एक वुडन की स्टोन, सॉरी वुडन की पिकेक्स, दो ही चीज़ें, ज़्यादा बनाने की ज़रूरत नहीं। शुरुआती फेज़ में मैं आपको बताता हूँ कैसे सर्वाइव करना है, टेंशन मत लो, तुम्हारा भाई बेटा है, सब कुछ बताएगा। उसके बाद आपको एक और काम करना है, एक और काम ऐसा करना है कि सबसे पहले ये फालतू सामान हॉट बार में से बाहर निकालो। इसे कहते हैं हॉट बार। इसमें आप जो रखोगे आप वो हाथ में पकड़ सकते हो, और ऊपर जो है वो आपकी इन्वेंट्री, ठीक है। हॉट हॉट बार में मेन चीज़ें रखना, क्राफ्टिंग टेबल, बेड और हथियार सबसे पहले रखना। क्राफ्टिंग टेबल और बेड जो है लास्ट सेकंड सेक्शन पे रखना। मैं आपको बता रहा हूँ कैसे सेट करना है, ठीक है, सब चीज़ें। ऑल राइट, अब आपको एक और काम करना है। अभी चाहिए आपको थोड़ा सा कॉबल स्टोन, और आपको ये जो शिप्स वगैरह दिखते हैं उनको मारते चलना है। फिलहाल शुरुआती दौर में अगर आप नॉन वेज नहीं खाते हो फिर भी उनको मारते चलो। ये किस प्रकार का वेरिएंट है बे? शिप वाइट कलर के और बछड़ा ब्राउन कलर का, क्या मामला है भाई? हाँ, डबल गेम खेल रही क्या शिप तो किसके साथ? ओके, एक और चीज़ मैं आपको बताना भूल गया, सॉरी बछड़े तुझे अनाथ कर दिया मैंने।
क्योंकि वो तेरी माँ थोड़ी सी मुझे गद्दार लग रही थी। <laughs> ओके, ये जो ये red berries, oh my god, इनसे थोड़ा संभाल कर रखना, ये डैमेज देती है। डेजर्ट में होते हैं कैक्टस और यहाँ पर होते हैं ये रेड बेरीज। अगर आप इनके पास जाओगे तो आपको डैमेज होगा, तो इनको तोड़ देना इस तरह, ठीक है। और चलो बढ़ते आगे। अब मेरे को कोई टेंशन नहीं है क्योंकि मेरे पास बेड, तो मैं आराम से नाइट भी स्किप कर सकता हूँ। अब बात करते हैं घर बनाने की। तो देखो यार, घर बनाने से पहले आपको स्टोन के पिकेक्स और स्टोन की स्वॉर्ड चाहिए, सब कुछ स्टोन का चाहिए। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, अभी एक ओपन जगह देख लो, थोड़ा जंगल से दूर आ जाना, क्योंकि अगर आप इन पेड़ों के शैडो में रहते हो, अरे मैं क्यों निकल नहीं पा रहा हूँ यहाँ से, अगर आप ऐसे पेड़ों के शैडोज़ में रहते हो तो वहाँ पर ज़ॉम्बीज़ ज़्यादा आते हैं, ठीक है। जहाँ पर ज़्यादा अंधेरा वहाँ पर ज़्यादा ज़ॉम्बीज़, तो इस बात को ध्यान में रखना मेरी। और यार ये ऐसे कैसे बायोम में हूँ मैं, और ये ऐसी अगर आपको एकदम से भीड़ भाड़ वाली बायोम अगर मिल गई ना, थोड़ा सा दूर ही निकलना उस बायोम से। ओके, अब इस शिप्स को मैं, इस शिप को मार दूँ मैं सबसे पहले। अरे मर जा भाई, मैं मर जा। हाँ, चलो अब आपने एक चीज़ ऑब्जर्व की, मुझे शिप से दो चीज़ें मिली, एक फूड रॉ मटन और एक ऊल। अब ये जो मटन है ये रॉ है, ये कच्चा है। अब इसके पकाने के लिए मुझे लगेगा फर्नेस, और क्राफ्टिंग टेबल और फर्नेस सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है पहले दिन में। अब ये जगह थोड़ी सी ओपन है, तो आपको यहाँ पर क्या करना है, अब ये जो, ये जो है ना, ये डर्ट, ये तो होती है डर्ट, सबसे बेसिक चीज़ minecraft की, ये मिट्टी, ठीक है। इसको आप हाथ से तोड़ो, ये बहुत आसानी से टूट जाती है। ओ my God भाई मैं कितने नीचे आ गया देख रहे हो, तो थोड़ा संभाल के रहना। और अब मैं आ चुका हूँ एक बड़े केव में, जहाँ पर मुझे बिल्कुल नहीं आना था, लेकिन मैं गलती से आ गया। अब आपको क्या करना है, ये है कोबल स्टोन, ये पिकेक्स लेना है और इस कोबल स्टोन को तोड़ना शुरू करना है। कितने लेने हैं, बीस कोबल स्टोन चाहिए आपको, ठीक है। 1st day survival के लिए बीस इनफ है। बीस कोबल स्टोन बहुत इंपॉर्टेंट है, फटाफट से तोड़ लेता हूँ मैं, फिर बात करते हैं आगे। अभी भी रात होने में बहुत टाइम है, टेंशन मत लो। और मैं आपको बताऊंगा फर्स्ट डे में आपको घर कैसे बनाना है। ओ my God, iron भी मिल गया, बढ़िया। लेकिन फ़िलहाल मुझे आयरन की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मेरे को, मेरे को आयरन के लिए स्टोन की पिकेक्स लगेगी, तो हम इसे बाद में तोड़ने आएंगे फिर कभी। तो अभी फटाफट से कोबल स्टोन को ब्रेक कर लो, ठीक है। फिर आपको बहुत सारे काम भी करने हैं रात होने से पहले, तो चलो। और संभाल के रहना, यहाँ पर केव्स में आपको बहुत अलग-अलग प्रकार के जानवर देखने को मिल जाएंगे, जानवर के मॉब्स। तो ये है कोल, ये भी आपको बहुत इंपॉर्टेंट है फर्स्ट डे के लिए, क्योंकि कोल से आपको टॉर्चेस बनाने को मिलेंगे, मतलब आप रात में थोड़ा सेफ रह पाओगे। जहाँ पर टॉर्चेस होती है वहाँ पर ज़ॉम्बीज़ बहुत कम आते हैं। ओ नो, इससे बच के रहियो। मैंने आपको कल इंट्रोड्यूस कराया था इस मक्कार, इस मक्कार को मैंने कल इंट्रोड्यूस कराया था। इसको मारना है तो फटाफट से फटाफट से इसको कोपचे में ले जाकर पटक दो, डायरेक्ट पटक दो कोपचे में ले जाकर। चलो बढ़िया। तो अब मैं यहाँ से निकलता हूँ जल्दी, क्योंकि यहाँ पर मैं जितने देर रुकूंगा उतना मेरे लिए ख़तरा है। चलो अब सबसे पहली चीज़ और मेन चीज़ जो आपको करनी है वो है ओपन जगह ढूंढनी है। तो मैं फ़िलहाल के लिए ये जगह ठीक समझता हूँ।
ओके ऑल राइट, लेकिन इसके नीचे क्या हुए तो मैं थोड़ा और दूर जाऊंगा। तो आपको इस तरह थोड़ा संभाल कर काम करना है। ये जो ऊपर दिख रहे हड्डियाँ, ये है आपका फूड बार, तो इस फूड बार को ख़त्म मत हो-, होने देना, ठीक है। चलो ये है, ये क्राफ्टिंग टेबल प्लेस करके हम बनाएंगे फर्नेस, क्योंकि हमारे पास रॉ फूड और उसे पकाना है। अब इन्वेंट्री खोल ही ली है तो हम बनाएंगे टॉर्चेस, बन गई। उसके बाद हम बनाएंगे हथियार, ये स्वॉर्ड, ये स्टोन की पिकेक्स, ये स्टोन की एक्स और ये स्टोन की शॉवेल। बस बिल्कुल सही तरीके से आपने बेसिक चीज़ें सीख ली है अभी, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, ये जो है ये यहाँ रखूँगा और ये यहाँ ले लूँगा हॉट में। और मैंने जैसा आपको कहा पहले तीन सेक्शन में आपके हर बार वेपन्स होने चाहिए इस तरीके से। और इसको नीचे फेंको, इस क्राफ्टिंग टेबल को फिर से इन्वेंट्री में ले लेना बाद में। और डर्ट भी इम्पोर्टेंट है, बढ़िया, और टॉर्चेस भी इम्पोर्टेंट है। अभी मैं क्या करूँगा, इस क्राफ्टिंग टेबल को तोड़ता हूँ। और अभी होने, होने वाली है शाम, तो अभी, अभी मेरे पास बेड है तो मेरे को कोई टेंशन नहीं है, बस मुझे पकाना है खाना, क्योंकि आप देख सकते हो हॉट बार में जो है तीन, आ, डंडियाँ कम हो गई है। तो मुझे खाना पकाने के लिए, खाना पकाने के लिए सबसे पहले क्या करना है, इस रॉ फूड को यहाँ पर रखना है। और इसको लगता है कोल, और अपने पास कोल कम था, एक ही था, मैंने उसकी टॉर्चेस बनाई क्योंकि मुझे रात में काम आएंगी। तो मैं अभी क्या करूँगा, अभी मैं डालूँगा वुड, जो हमने रखा था चार वुड, ये चार वुड डालूंगा और इसे पकने दूंगा। उसके बाद मैं मेरा क्राफ्टिंग टेबल इसके बाजू में रख दूंगा और मेरा बेड ऐसे यहाँ रख दूंगा, और एक टॉर्चेस और ये दो टॉर्चेस, और यहाँ पर भी ये दो टॉर्चेस। और टेंशन मतलब टॉर्चेस आप तोड़ते हो तो फिर से इन्वेंट्री में आ जाती है। minecraft में आप अगर किसी भी चीज़ को प्लेस करते हो, तोड़ते हो तो वापस इन्वेंट्री में आ जाती है, सिवाय ग्लास के। तो ग्लास जब भी यूज़ करोगे संभाल कर यूज़ करना। ओके, सो दिन हो चुका है और बेहतरीन सी ये सुबह minecraft में। ये रहा आपका सेकंड डे। आपने, आपने basicsurvival कर लिया है बहुत आसानी से, ये देख सकते हो। अब बात करते हैं घर बनाने की। ओके, अब मैं सबसे पहले मेरा काम होगा खाना खाना, क्योंकि मेरे पास खाना नहीं है। ओके, सो मेरे पास अभी थोड़ा ऊड भी कम है, तो मैं सबसे पहले खाना खाकर मेरा पेट भरता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ आपके घर का क्या सीन है। तो अगर आप सबसे इनिशियल फेज पर हो minecraft के, तो आपको मैं बताता हूँ आपको क्या करना है, ठीक है। तो आपको जाना है, आपका बेड बटोर लेना है यहाँ से, ठीक है। यहाँ से बेड बटोरने के बाद दो टॉर्चेस बटोर लेनी है, दो रहने दो यहीं पर, अरे टूट जा, हाँ ओके। सो मैंने दो टॉर्चेस ले ली, मेरा बेड ले लिया। अब मैं यहाँ पर एक क्राफ्टिंग टेबल जो है वो भी पिक कर लेता हूँ, और यहाँ पर फिर से दो टॉर्चेस ले लेता हूँ। अगर यहाँ से हमें जाना है, अ, मतलब परमानेंटली अगर हमें यहाँ से निकल जाना है तो हमें इस चीज़ को उठा लेना चाहिए, ठीक है। और एक चीज़, एक इम्पोर्टेंट चीज़ है जो रह गई आपको बताना, जो कि है, देखो आप जब जहाँ पर रिस्पॉन होते हो, आपको minecraft जहाँ पर रिस्पॉन करता है आपको उसी के आसपास घर बनाना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा दूर मत भाग जाना, मेरा रिस्पॉन पॉइंट उस साइड में है तो मुझे ज़्यादा दूर नहीं जाना है, क्योंकि अगर मैं मर गया और अगर मेरा रिस्पॉन पॉइंट सेट नहीं रहा, मतलब बेड पर मैं सोया हूँ तब रिस्पॉन पॉइंट सेट होता है, ये देखो ये हो गया रिस्पॉन पॉइंट सेट। अगर मैं मरा तो मैं यहाँ स्पॉन होऊंगा अभी, लेकिन अगर ये बेड मैंने तोड़ दिया और मेरे इन्वेंट्री में ले लिया और अगर अब मैं मरा तो मैं जहाँ को जहाँ पर मुझे minecraft में पहले स्पॉन किया था वहाँ स्पॉन हो जाऊँगा, ठीक है। बात समझ में आ रही है? हाँ, तो रिस्पॉन पॉइंट से ज़्यादा दूर मत जाना, ठीक है। ये पानी में जो है ये मछली आप इनको ही मार कर आ, खाना ले सकते हो, ठीक है, लेकिन मैं फ़िलहाल इनको नहीं मारना चाहता। अब मैं जा रहा हूँ एक पहाड़ ढूंढने, बड़ा सा पहाड़ ढूंढने जाना है हमें, क्योंकि हमें बनाना है अभी घर। अब आप सोच रहे हो कि भाई ये ऐसा कैसा घर बना रहा है पहाड़ में, तो मैं आपको बताऊंगा अब क्या सीन है। अब यहाँ पर एक केव, तो इनसे थोड़ा बच के रहियो। चलो तो मैं इनसे बच के रहूँगा, मुझे निकलना है, मेरे को मेरे डेस्टिनेशन पे जाना है, तो मैं आराम से इनसे न पंगे लेते यहाँ से निकलते। चलो, और जहाँ पर आपने केव्स देखे वहाँ पर मार्क करके रखना, वो आपको बाद में काम में आएंगी एक्सप्लोर करने के लिए। और ये जो है आप घर जहाँ भी बनाओ पानी के आसपास बनाओ, ठीक है। तो अब पानी भी मेरे आसपास है और ये रहा एक बड़ा पहाड़, तो मुझे एक बेसिक घर बनाने के लिए यहाँ कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। अब आपके हाथ में शॉवेल दिख रही है, शॉवेल ले लो, अगर वहाँ पर स्टोन हो तो आप पिकेक्स लेना, ठीक है। अब मेरे पास यहाँ पर शॉवेल है, तो ये एक, ये दो, ठीक है, ये तीन एंड ये चार। ऑल राइट, अब इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली सिंपली आपको यहाँ पर दो ब्लॉक आगे जाना है। ये हो गया एक, ये हो गया दो। अब यहाँ पर भी दो ब्लॉक आगे जाना है, ये हो गया एक और ये हो गया दो। बढ़िया। अब यहाँ पर आराम से क्राफ्टिंग टेबल प्लेस कर दो और यहाँ पर आराम से फर्नेस प्लेस कर दो और यहाँ से दो ब्लॉक आगे जाओ, एक दो, एक दो, और यहाँ पर कर दो आपका बेड प्लेस। बढ़िया। अब आप यहाँ पर भी तोड़ दो इस तरीके से ताकि आपको आने जाने में दिक्कत ना हो। और अभी आपने जो क्राफ्टिंग टेबल लिया है, ठीक है, अब आप बाहर जाओ, थोड़ा सा वुड और जमा करके ले लो। अभी आप तो बेसिक चीज़ें सीख गए हो सारी की सारी, मतलब आपके पास वेपन्स भी अपग्रेड हो गई। अब देखो आप वुड एकदम आराम से आसानी से तोड़ सकते हो। और ये जो ट्रीज़ है ना, इनको फ्लोटिंग मत रखना। फ्लोटिंग बोले तो ये देखो मैंने यहाँ का वुड निकाल लिया और इसको ऐसे ही हवा में झूलता रहने दिया। इसको ऐसा रखना नहीं, अगर आप ऐसा रखोगे तो पेड़ के नीचे होते हैं शेडो, और शेडो में ज़ॉम्बीज ज़्यादा स्पॉन होते हैं, ठीक है। तो मेरी कुछ बातें वो आप ध्यान में रखना। ऑल राइट, चलो बढ़िया, इतना वुड काफ़ी है फ़िलहाल के सर्वाइवल के लिए। अभी मैं आपको सब डिटेल में समझा रहा हूँ, ठीक है, तो टेंशन मतलब वीडियो में एंड तक बने रहो। अब इसके बाद आपको दो तीन चीज़ें करनी है। जैसे नंबर वन, आपको ये जगह थोड़ी सी क्लीन करनी है ताकि आपको आपका घर दूर से भी नज़र आ जाए।
मैं जैसे करूँगा वैसे करना आप, ठीक है। ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ये एट। अभी इतनी क्लीन हो गई, ये काफ़ी है। वन टू, अरे भाई साहब या तो ये बहुत बड़ा पहाड़ है, तो इसको तोड़ते मत बैठ जाना, रात हो जाएगी। चलो बढ़िया, अब ये इतना ठीक है, काफ़ी है। एक टॉर्च बस आप यहाँ पर लगा दो, आपने जहाँ आपका घर बनाया है वहाँ पर, और एक टॉर्च ऐसे यहाँ पर रोड के आसपास लगा दो। आ, मैं लगा देता हूँ यहाँ पर पेड़ के नीचे, ताकि यहाँ पर ज़ॉम्बी स्पॉन ना हो, और एक यहाँ लगा दो, बढ़िया। और एक जो टॉर्च है आपकी, एक टॉर्च लगाओ बेड के ऊपर। ऑल राइट, अब आप एकदम बेसिकली सीन ही हो गया कि आपके लिए एक छोटा सा शेल्टर भी बन गया। अभी आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ से सारे प्लैंक्स कन्वर्ट कर लेने हैं, उसके बाद आपको आना है इस वाले सेक्शन में और यहाँ से आपको एक डोर निकाल लेना है। अब आप जब क्राफ्ट करो तो आपको तीन डोर एक साथ मिलेंगे, आप सिंगल डोर नहीं क्राफ्ट कर सकते। बढ़िया हो गया आपका छोटा सा शेल्टर। अभी आपको क्या करना है मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। अभी आपको तो कहीं जाना नहीं है, कोई काम तो है नहीं, तो आप एक काम कर सकते हो, आप यहाँ पर खोदना शुरू करो पहाड़ में, आपको कोबलस्टोन भी मिलते रहेगा, ठीक है। और अभी आपको जाना है थोड़ा सा नीचे, नीचे कैसे जाना है मैं आपको बता दूँ, बताऊँगा सब कुछ, रुको एक मिनट। अभी आप क्या करो, आप एक काम करो, इस क्राफ्टिंग टेबल को तोड़ो और थोड़ी जगह बनाओ, और इस क्राफ्टिंग टेबल को हम इसके ऊपर रख देते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आप क्राफ्टिंग टेबल को आराम से एक्सेस कर सकते हो। ओके, अब मैं जो है मेरा बेड लगाने की सिस्टम करता हूँ, एक मिनट। ये बढ़िया, अब ये मैंने मेरा बेड यहाँ पर लगा दिया। चलो अब आपके लिए सब कुछ एकदम बेसिकली प्रिपेयर हो चुका है, आपके लिए एक छोटा सा शेल्टर क्रिएट हो चुका है, आप यहाँ पर आराम से रह सकते हो। अभी देखो, आप जब इनिशियल फेज में होते हो तो ऐसे केव्स में सर्वाइवल करना, सर्वाइव करना बहुत मुश्किल होता है। जो केव्स में मैं अभी गिरा था शुरुआती दौर में, वो बहुत बड़ी केव थी, तो वहाँ से ज़ॉम्बीज़ आ गए थे, तो मेरे को वहाँ सर्वाइव करना थोड़ा मुश्किल था क्योंकि मेरे पास वेपन्स नहीं थे। तो आप ऐसे टाइम में क्या करो, यहाँ से ऐसे नीचे नीचे चले जाओ, समझे कैसे जाएंगे नीचे, ऐसे वन, और मैं आपको बताता हूँ आपको कैसे जाना है। क्राफ्टिंग टेबल लेना और आपने जो ऊँट जमाए के उसके आपको लैडर कलेक्ट करनी है। अब ये जो मेरे, मेरे पास जो ऊँट था, मैं उसकी स्टिक्स, स्टिक्स बनाता हूँ। Four eight twenty thirty fifty sticks बना लो। ओके, अब इस फिफ्टी स्टिक्स के आप लैडर बना लो, बढ़िया। अब इसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली, सिंपली आपको इस तरीके से यहाँ से आपको नीचे जाना है, वन टू, और आपको ये लैडर प्लेस करनी है, वन टू, और आपको और नीचे जाना है, वन टू, और आपको यहाँ पर लैडर प्लेस करनी है, वन टू। बस ज़्यादा नीचे मत जाना वरना केव आ जाएगी। अब इसके बाद आपको सामने ऐसे डिग करना है और आपको एक तरीके से आपका माइनिंग बेस बनाना है, ठीक है। अब आपको यहाँ बहुत अंधेरा मिल रहा होगा, ठीक है, तो थोड़ा सा एडजस्ट करना। टॉर्च, अभी हम कोल ढूंढने जा रहे हैं, मेन मतलब नीचे आयरन और कोल ढूंढने, ठीक है। तो ओके, तो यहाँ बहुत ज़्यादा अंधेरा हो गया शायद से। तो मैं क्या करता हूँ, मेरे घर की जो टॉर्च है, ये जो मेरे घर की टॉर्च है इसको तोड़ लेता हूँ। बढ़िया, और इस टॉर्च को कलेक्ट कर लिया मैंने, हाँ सही है। इस टॉर्च को मैं ले जाकर एक टॉर्च से आपको पूरा सर्वाइव करना है, ठीक है। इसे लगाओ, बढ़िया, और आगे बढ़ते जाओ, ठीक है। तो आपको इस तरीके से सर्वाइव करना पड़ेगा फर्स्ट नाइट। फर्स्ट नाइट तो आपने सर्वाइव कर लिया, लेकिन अभी आगे क्या करना है ये मैं आपको बता रहा हूँ। ओके, ये टॉर्च को कलेक्ट करो, इसको यहाँ लगा दो ऊपर, और यहाँ से दो ब्लॉक नीचे जाओ फिर से। वन, मैं बड़ा बराबर तो जा रहा हूँ ना, हाँ ठीक है। तब आपको ऐसे स्टेयर्स बनाते चलना है। शुरुआती फेज में आपको ऐसे ही रास्ता बनाते बनाते आगे निकलना होगा, कोई ऑप्शन नहीं है दूसरा। ओके बढ़िया, तो ऐसे ही करते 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 आपको नीचे जाना है जब तक आपको आयरन और कोल नहीं मिल जाता। मेरी बात ठीक से ध्यान में रखना, आयरन और जब तक आपको कोल नहीं मिल जाता। अब अगर आप जावा एडिशन में खेल रहे हो तो आपको एक एडवांटेज है, आप ऑफ हैंड में भी कुछ सामान पकड़ सकते हो। ऑफ हैंड बोले तो आ, अपने दूसरे हाथ में, अभी मैंने एक हाथ में शॉवेल पकड़ा तो दूसरे हाथ में आप टॉर्च पकड़ सकते हो। तो दूसरे हाथ में जब आप टॉर्च पकड़ते हो तो आपको ऑलरेडी रोशनी मिलती है, ठीक है। तो ये एक एडवांटेज है। चलो अब मुझे यहाँ पर तो फ़िलहाल डर्ट ही है, तो अगर आपको डर्ट मिल रहा है तो समझ लो आप ज़मीन से बहुत पास में हो। तो अगर आप किसी केव में चले गए, सपोज ये लो, ये मिल गया कोल। हाँ फाइनली हमें कोल मिल चुका है। और आप इस कोल को अच्छी तरीके से डिग कर लो पूरी तरीके से, जितना कोल मिलेगा उतना सारा ले लो। And sorry for this noise. All right, तो मुझे बहुत सारा कोल मिल रहा है यहाँ से, करीब करीब मेरे पास अभी 10-12 कोल तो हो जाएगा। और शुरुआती टाइम में कुछ भी नहीं छोड़ना है, जो मिलेगा सब कुछ बटोरते चलो, ठीक है, सब कुछ बटोरते चलो। ओके, आ, अब मैं यहाँ से कोल उठा लेता हूँ सारा का सारा, बहुत सारा मिल गया मुझे। अब मैं आराम से बहुत सारी टॉर्चेस बना सकता हूँ, मेरे घर को, मेरे एनवायरनमेंट को अच्छे से मैं लाइटनिंग दे सकता हूँ, ठीक है। तो ये बहुत बढ़िया चीज़ हो गई। तो आपको ऐसे ही करना है, आपको मिल जाएगा आराम से, आपको आराम से कोल वगैरह मिल जाएगा। एक सेटिंग, सॉरी अब मुझे याद है, एक सेटिंग मैं बताना भूल गया आपको। आपको जब आप वर्ल्ड क्रिएट करते हो ना, तो आपको नीचे जाना है, नीचे जाना है, नीचे जाना है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है शो कोऑर्डिनेट्स, इसको हर बार इनेबल रखना है। ओके, हर बार इनेबल रखना है। अब इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा मैं, आप बताओ कब बनाऊँ, कल बनाऊँ या परसों बनाऊँ, क्योंकि कोऑर्डिनेट्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। आप देखो यहाँ पर 47, 49, 1 दिखाई दे रहा है। जब आप 11 पर चल जाओगे, जो 47 है, जब ये 11 पर चले जाएगा तब आपको डायमंड्स मिलना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। डायमंड्स बहुत रेयर चीज़ होती है, आपको तो पता ही होगा minecraft में। ओके चलो, अब मुझे क्या करना है, सिंपली इस चीज़ को ठीक से ढक, ढक देना है सब कुछ फिर से। और अब मैं यहाँ से जाऊँगा ऊपर, लैडर लगा दो सिंपल, और ऊपर निकल जाओ। अब ऊपर इसलिए ताकि हमें यहाँ पर बहुत कुछ करना है अभी।
यहाँ से ऊपर आ गए, अपने घर में आ गए। उसके बाद आपको सिंपली जाना है क्राफ्टिंग टेबल में। क्राफ्टिंग टेबल में जाने के बाद टॉर्चेस क्राफ्ट कर लो। उसके बाद दो चेस्ट बनाओ। मैं जिस तरह कर रहा हूँ आपको उसी तरह करना है, ठीक है। ये जो चेस्ट है इसको हॉट बार में रखो। ये जो आपके हाथ की पिकेक्स है इस पिकेक्स को लो और यहाँ पर one two three four and five six, इससे छः ब्लॉक्स तोड़ लेने हैं। उसके बाद फिर से क्राफ्टिंग टेबल में जाना है और एक मिनट, हाँ ये रही चेस्ट, इसको आप यहाँ पर सिंपली रख दो। ऑल राइट, अब यहाँ पर जो भी आपका फालतू सामान है, जैसे ये, ये हो गया, ये खाना तो मैं भी पकाने को रख दूंगा मेरे फर्नेस में, ये, ये, ये जो भी सामान है आप यहाँ पर स्टोर करके रख सकते हो। इस चेस्ट में से आपका सामान कहीं नहीं जाएगा, इस चेस्ट को सिर्फ आप ही एक्सेस कर सकते हो और अगर आप मल्टीप्लेयर में खेल रहे हो तो आपका दोस्त एक्सेस कर सकता है। ओके, और ये स्टोन का जो इसे इसमें रख दो, डर्ट आपके साथ रखना। अगर आप अभी नीचे माइनिंग करने जाओगे तो ये दो डोर्स जिनका फिलहाल कोई यूज़ नहीं, इनको नीचे रख दो। ओके, डेट्स it, ये बहुत हो गया। अब बंद कर दो इस चेस्ट को, फर्नेस में जाओ, कोल नीचे रख दो और यहाँ पर खाना पकाना शुरू कर दो। और एक चीज़ करनी है आपको, और एक बार आपको इसमें आना है और यहाँ से स्टोन लेना है और एक फर्नेस बना लेना है। अरे सॉरी, ये गलती से हो गया। हाँ, एक और फर्नेस आप बना लो क्योंकि ये फर्नेस जो है वो इम्पोर्टेंट है। और हाँ, एक ये लेडर रख लो, मैं आपको बताता हूँ इसका क्या यूज़ है। ये एक और फर्नेस बना लिया। अब इस फर्नेस को रखने के लिए जुगाड़ सिंपल, यहाँ पर ये कर दो और यहीं पर रख दो और यहाँ पर ये फूड कुक करने को डाल दो और ये इसी फर्नेस से थोड़ा कोल निकाल लो लाइक this and यहाँ पर डाल दो। बस सिंपल इजी। अब आपने जो टॉर्च ली है वो टॉर्च आपके हॉट बार में ले लो और टॉर्च यहाँ एक प्लेस कर दो, यहाँ एक प्लेस कर दो, डोर ओपन करो। ये हो गई नाइट। अब रात है तो हमें थोड़ा सा हमारे घर के आसपास देखना पड़ेगा, जहाँ ज़्यादा अंधेरा है वहाँ पर हमें टॉर्चेस लगानी पड़ेंगी लाइक this. ओके, ये आ गया मुझे मारने, भागो बेटा यहाँ से। Sorry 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 sorry, संभाल के रहना, अगर ये घर में घुस गया ना तो फिर कोई बचा नहीं सकता। ये देखो, ये देखो डोर पे देखो कैसा तड़ा हुआ है। अब इनको मारने का इस तरीके से, इस तरीके से मार देने का और फिर से डोर बंद करने का और यहाँ पर करने का दिन। एंड आपने फर्स्ट नाइट और सेकंड नाइट और एक शेल्टर के साथ एकदम आराम से आराम से सर्वाइव कर लिए। ये होता है प्रॉपर तरीके से फर्स्ट नाइट सर्वाइव करना। अब देखो अपने पास टॉर्चेस भी बहुत सारी आ गई है, तो हम इजीली यहाँ पर माइनिंग भी कर सकते हैं। ऑल राइट, तो आप बस यहाँ पर मैंने जैसे कहा वैसे आप नीचे चले जाओ इस तरीके से, लाइक दिस, लाइक दिस। अब आप यहाँ पर आराम से माइनिंग कर सकते हो। और आप 30 के नीचे का, ये जो 47 दिख रहा है आपको पोजीशन, ये जब आपकी 30 के नीचे चली जाएगी तब आप एक बड़ा रूम क्रिएट कर देना। 30 के आसपास आपको आयरन मिलना शुरू हो जाएगा। तो आप वहाँ पर एक ऐसा बड़ा रूम बना लेना जहाँ पर आप आपका माइनिंग बेस बनाना। मैं आपको दिखाऊंगा वो भी कैसे करना है। चलो अब चलते हैं ऊपर। अब ये हो गया आपका basic survival, और वीडियो शायद से बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया ना, शायद से मुझे ऐसा लग रहा है क्योंकि मैं कब से बड़ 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 किए जा रहा हूँ। चलो बढ़िया, ये चीज़ बहुत सही हो गई। और एक चीज़, अगर आपको ऐसा बोर हो रहा है ये टच करने को बार बार, तो आप एक और चीज़ कर सकते हो। क्राफ्टिंग टेबल में जाओ आपके, यहाँ पर जाने के बाद आपको यहाँ पर सिंपली ये जो प्रेशर प्लेट है इसको क्राफ्ट कर लेना है। अरे भाई रुक जा। और इस प्रेशर प्लेट को हॉट बार में ले जाकर यहाँ प्लेस कर दो। अब सिंपली आपको यहाँ पर टच करने की ज़रूरत नहीं, सिर्फ यहाँ पर जाओ, ये अपने आप खुल जाएगा। यहाँ पर जाओ, ये अपने आप खुल जाएगा, लाइक दिस, ईजी। ये लो, आपने आपके फर्स्ट नाइट आराम से सर्वाइव कर ली है। अब आप बन चुके हैं minecraft के प्रो, पूरी तरीके से नहीं, लेकिन आप सर्वाइव तो कर सकते हो आराम से। और आप ऐसे मॉब्स को मार के एक्सपी ले, ले लो। और एक्सपी का क्या यूज़ है मैं आपको बताऊंगा आगे। बेसिक चीज़ें तो मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया, और शायद से वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ा भी हो गया है। सो इस चीज़ ये आप ध्यान में रखना। आप आपका घर जहाँ पर है आप स्क्रीनशॉट निकाल लो इस आ, इसके, जैसे मैं निकाल रहा हूँ। एक मिनट भाई, स्क्रीनशॉट कैसे निकालते हैं मेरे इसमें, आ, यहाँ पर ऑप्शन है, ओके। तो ये, ये मैंने स्क्रीनशॉट निकाल लिया, sixty four sixty four one. ये कोऑर्डिनेट्स बहुत सही है यार मेरे, sixty four sixty four one. तो ये ध्यान में रखना, ये कोऑर्डिनेट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। अगर आप घर, घर में नहीं, मतलब आप अगर दूर चले गए और आपका घर अगर कहीं खो गया तो आप कोऑर्डिनेट्स की मदद से आ सकते हो। अब मस्त जगह वगैरह क्लीन करना। और, और अगले एपिसोड में किस चीज़ पर बनाऊँ मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करो। And that's it for today guys. I hope आपको 1st day survival एक एकदम अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा और आप बेसिक सा घर बनाना सीख गए होगे।